A very very good morning, good evening और गुड आफ्टरनून जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं। एंड this is your प्यारा सा channel love you chemistry and myself R K Rajput. So guys, जैसा कि हम लोग सोच रहे थे कि exam पता नहीं कब होंगे कब नहीं होंगे, तो अभी इंतज़ार ख़त्म हुआ और, और जो लोग UPPSC GDC assistant professor और GIC प्रवक्ता की तैयारी कर रहे थे उन लोगों के लिए आ, ये खुशखबरी की बात है कि जो UPPSC है उसने GIC और GDC exam की डेट निर्धारित कर दी है और उन्होंने एक नया कैलेंडर जारी किया है। और इसके चलते हमें क्या हुआ है, थोड़ा सा टाइम भी मिल गया है। जहां exam अभी प्री जो exam था वो आपका 20 जून को होने वाला था, अब वही exam अराउंड 19 सितंबर को हो गया है, तो काफ़ी टाइम मिल गया है, तो ये काफ़ी खुशी की बात है। तो आइए देखते हैं क्या-क्या चेंजेस आए हैं इस नए कैलेंडर में। जो पहला कैलेंडर जारी किया था उसमें GDC का exam 17 अप्रैल को था और जो GIC का प्री exam था वो 20 जून को था। लेकिन अभी exam में कुछ चेंजेस आए हैं, उन्हें देखते हैं। Exam की डेट में जो चेंजेस आए हैं उन्हें हम देखते हैं अच्छे से, ठीक है। तो देखते हैं क्या है ये। इसमें सबसे पहले देखो यहाँ पे ये लिखा है आपका उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC संख्या आदेश प्रयागराज दिनांक 10 जून 2021, यानी कि ये जो आपका कैलेंडर नोटिफिकेशन जारी हुआ है ये कल जारी हुआ है 10 जून को, ठीक है। आगे देखते हैं, सर्वसाधारण को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञप्ति संख्या इतना दो, दो हज़ार एक टीसी दिनांक 10 जनवरी दो हज़ार जनवरी 2021 द्वारा वर्ष 2021 में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर जारी किया गया था। कोविड नाइन्टीन के चलते मार्च के उपरांत आयोजित परीक्षा की जाने वाली परीक्षाएं प्रभावित हुई है, अतः संशोधित कैलेंडर निम्नवत है। यानी कि जो पहले कैलेंडर जारी किया गया था 15 जनवरी 2021 को, उसमें जो शेड्यूल था वो शेड्यूल नहीं हो पाएगा क्यों कोविड के चलते, तो अब नया शेड्यूल यहाँ पे जारी किया गया है। उस शेड्यूल को हम देखते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे exam हैं, लेकिन हम वही अपने हमें जो ध्यान देना है वो GIC और GDC वाले exam पे ध्यान देना है। उससे अलग कुछ एग्जाम्स है उन्हें भी हम एक बार देख लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे आप थर्ड नंबर पे देख रहे हो, प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज प्राथमिक परीक्षा 2020, मीन्स ये है आपका GIC का प्रीलिम्स exam. ये जहां पहले 20 जून को होने वाला था वहीं पे अब ये नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर को होगा। GIC का प्री exam की बात कर रहे हैं, प्री चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष वाला पुरुष हो, ठीक है ना। इससे नेक्स्ट बात करते हैं, अब जब प्री सितंबर में है तो मेंस कब होगा। मेंस जैसे कि पहले दिसंबर में था, अब भी मेंस दिसंबर में ही है। ये देखो मेंस ये रहा नाइन्थ नंबर पे, प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज मुख्य परीक्षा, दिस इज़ योर मुख्य परीक्षा यानी कि मेंस exam नाइनटीन दिसंबर, नाइनटीन दिसंबर को होगा, यानी कि 19 दिसंबर को आपका मेंस होने वाला है। तो गाइज काफ़ी खुशी की बात है कि हमें प्री में यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे हमें अंतराल मिल गया है, यानी कि काफ़ी टाइम मिल गया है। बट एक थोड़ा प्रॉब्लम भी है उन, उन कुछ स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि पहले यहाँ पे जो प्री और मेंस के बीच का अंतराल ज़्यादा था वो थोड़ा कम हो गया, लेकिन उससे डिफरेंस नहीं पड़ता। अगर एक बार हम हमारा प्री क्लियर हो जाता है तो हमारे अंदर आत्मविश्वास आ जाता है, जिसके बाद हम मेंस को तो देख लेंगे, ठीक है ना। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आ, मैं कब से कह रहा हूँ कि exam तो होने वाला ही है, तो प्लीज़ अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, ठीक है ना। देखो अब exam की डेट भी आ गई है, तो प्लीज़ अब लग जाइए अच्छे से। अब इससे बाद में हम बात करते हैं जीडीसी की। जीडीसी जो आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का exam है उसकी बात करते हैं। तो ये रहा आपका थर्टीन्थ नंबर पे प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज स्क्रीनिंग परीक्षा 2020, यानी कि ये आपका जीडीसी वाला exam है। ये जहां पहले 17 अप्रैल 2021 को होने वाला था, वहीं अब ये 3 अप्रैल 2022 को होने वाला है, ठीक है ना। 3 अप्रैल 2022 को ये exam होगा जीडीसी का। और कुछ एग्ज़ाम्स पे हम नज़र डाल लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे और जो टीचिंग के यहाँ पे अगर exam है तो उन पे भी हम यहाँ पे नज़र डाल ही लेते हैं। जैसे कि आप टेंथ नंबर पे एक exam देख रहे हो, प्रधानाचार्य श्रेणी टू उप प्रधानाचार्य सहायक निदेशक स्क्रीनिंग परीक्षा 2019, ये होने वाला है 9 जनवरी 2022 को। इससे आगे बात करते हैं सम्मिलित राज्य प्रवर अधीन अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा 2021 होने वाला है आपका 28 जनवरी 2022 को। सहायक वन संरक्षण क्षेत्रीय वन अधिकारी ये होने वाला है सत्ताईस मार्च, वो सॉरी सात मार्च 2022 को, ठीक है ना। और इससे बाद में आपका exam है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, सामान्य चयन, विशेष चयन आदि मुख्य परीक्षा 2021, ये होने वाली है 10 अप्रैल को। तो गाइज आपको पता लग गया है exam का, हम एक बार और देख लेते हैं डेट। जो आपका GIC प्री है, GIC प्री, इसमें अब ज़्यादा टाइम नहीं है GIC प्री के लिए आपके पास, ठीक है ना। Exam कब है? Exam अभी जैसा कि हमने आपको बताया है, exam नाइनटीन सितंबर को है। कब है? नाइनटीन सितंबर 2021, ये आपका प्री है, प्री GIC का प्री। और GIC का जो मेंस है, मेंस वो नाइनटीन दिसंबर 2021 को है, ठीक है ना। और यहीं पे अगर हम बात करें जीडीसी वाले exam की, तो वो आपका 3 अप्रैल 2022 को है। तो प्लीज़ गाइज तैयारी को अपना कंटिन्यू रखिए, अच्छे से तैयारी कीजिए। यहीं पे अगर आप बात करें UPHESC Uttar Pradesh higher education service commission, अगर हम इसकी बात करें, इसके अंतर्गत जो असिस्टेंट प्रोफेसर का exam होने वाला है, अरे जब जीआईसी का डेट आ गया, जीडीसी का डेट आ गया, तो इसका भी आ जाएगा, तो इसलिए अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए। ओके गाइज, सो यही बताना था बस आपको, और मैं आ, आ, आपको आने वाली एग्ज़ाम्स जो है उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। तो प्लीज़ अच्छे से तैयारी कीजिए, अब तो आपका कैलेंडर भी आ चुका है। Okay then, bye bye, thanks for watching.